नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Growpunji में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे imagicaa world entertainment limited stock के बारे में, जिसकी प्राइस चल रही है 17.70 और इस स्टॉक में लगा हुआ है साढ़े चार परसेंट से ज्यादा का upper circuit. And second number का जो स्टॉक है वो है B A G film and media limited, जिसकी प्राइस चल रही है एट रुपीज और इस स्टॉक में भी लगा हुआ है साढ़े नौ रुपए का अपर सर्किट। दोस्तों सबसे पहले हम ये जानेंगे कि दोनों स्टॉक में क्या न्यूज है, किस रीजन से दोनों स्टॉक में हमें एक अच्छा अपट्रेंड देखने को मिला है आज के दिन, और उसके बाद में दोनों स्टॉक के बारे में हम डिटेल एनालिसिस करेंगे कि हमें दोनों स्टॉक में क्या करना चाहिए शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इमेजिका स्टॉक के बारे में और उसके बाद में हम B A G films and media limited stock के बारे में जानेंगे। लेकिन दोस्तों ये दोनों स्टॉक के बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे ही स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स की न्यूज और स्टॉक्स की एनालिसिस करके मैं आपके लिए लेके आता रहूं। और साथ ही दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको स्टॉक मार्केट रिलेटेड सभी न्यूज हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी और साथ ही शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक्स भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। दोस्तों imagicaa World Entertainment Limited, आपको इससे नाम से पता चल गया होगा किस चीज का बिजनेस है। कई सारे एडवर्टाइजमेंट भी देखे होंगे आपने इसके। तो दोस्तों 2020 जब लॉकडाउन लगा था तब से इसका बिजनेस बंद हो गया था, तो ऑब्वियसली कितना नुकसान हुआ है ये आप समझ सकते हैं। कंपनी का मार्केट कैप है 150 करोड़ के समथिंग का, 150 करोड़ के समथिंग का, और कंपनी के ऊपर 1000 करोड़ का डेप्ट है। दोस्तों कंपनी के सेल्स में धीरे-धीरे करके अभी 2021 नवंबर दिसंबर से धीरे-धीरे करके एक छोटा सा अपट्रेंड देखने को मिल रहा है, क्योंकि 2020 मार्च के बाद में तो पूरा बिजनेस ठप हो गया था, किसी प्रकार का कोई सेल्स नहीं, किसी प्रकार की कोई रिवेन्यू नहीं। अभी धीरे-धीरे करके आज के दिन जो इसमें हमें अपट्रेंड देखने को मिला है और वॉल्यूम देखने को मिला है, इससे क्लियर होता है कि आने वाले टाइम में जैसे-जैसे करके लॉकडाउन खुल रहा है तो धीरे-धीरे करके ये सभी जो वाटर किंगडम होते हैं, वाटर पार्क होते हैं, खुलने वाले हैं, जिसका पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें इसमें देखने को मिल सकता है। अगर ये खुलते हैं तो दोस्तों ऑब्वियसली हमें धीरे-धीरे करके इस स्टॉक में और अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। जहां आज के दिन इस स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया है वीकली पर, आप देख सकते हैं कि इसने ब्रेकआउट तो दिया था कल के दिन, कल के दिन ब्रेकआउट दिया था, लेकिन आज ये रिटेस्ट करने के लिए आया और वॉल्यूम हमें काफी अच्छा देखने को मिल रहा है इमेजिका वर्ल्ड में। दोस्तों अगर हम बात करें इसके फंडामेंटल को लेके तो दोस्तों मैं तो यही बोलूंगा कंपनी के ऊपर बहुत ज्यादा डेप्ट है और ऑब्वियसली पेनी स्टॉक है, इसलिए आप मिनिमम क्वांटिटी ही इन्वेस्ट करें।
और इस स्टॉक में ऊपर की तरफ हमें जो रेसिस्टेंस देखने को मिल सकता है 18.50 की प्राइस पर, जहां 200 EMA है वीकली पर। अगर ये स्टॉक उन्नीस रुपए के ऊपर क्लोजिंग देगा तो दोस्तों हमें इस स्टॉक में ऊपर की तरफ और अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। लेकिन जब तक ये उन्नीस रुपए के ऊपर क्लोजिंग नहीं देगा तब तक दोस्तों हमें इस स्टॉक में ऊपर की तरफ बड़ा अपट्रेंड शायद ही देखने को मिले। अगर ये स्टॉक उन्नीस रुपए के ऊपर क्लोजिंग देगा तो दोस्तों आप इस स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं, लेकिन आप मिनिमम क्वांटिटी ही ले। अपने पोर्टफोलियो का सिर्फ और सिर्फ टू परसेंट या फिर फाइव परसेंट अमाउंट किसी भी पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करें, ज्यादा अमाउंट का रिस्क ना ले। अगर आप उन्नीस रुपए में इस स्टॉक को लेते हो, उन्नीस रुपए की प्राइस में आप एंट्री लेते हैं शॉर्ट टर्म या फिर लॉन्ग टर्म, तो दोस्तों ऑब्वियसली आपका जो एसएल रहेगा वो रहेगा डेली पर। मैं बता देता हूँ आपका एसएल क्या रहेगा। जो आपका एसएल रहेगा वो रहेगा सिक्सटीन रुपीज का। सिक्सटीन रुपीज का एसएल मेंटेन करके आप शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक में एंट्री बना सकते हैं। लेकिन कब एंट्री लोगे? जब ये स्टॉक उन्नीस रुपए के ऊपर क्लोजिंग देगा। अब हम बात करेंगे सेकेंड स्टॉक की, जो है B A G films and media limited, जिसकी प्राइस चल रही है एट रुपीज और इस स्टॉक ने भी आज के दिन साढ़े नौ परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों B A G films and media limited company का मार्केट कैप है डेढ़ सौ करोड़ के समथिंग का और कंपनी dept free है। सबसे बड़ी बात, कंपनी dept free है। कंपनी आने वाले क्वार्टर अच्छा एक्सपेक्ट कर रही है। और अगर हम बात करें इसके टेक्निकल एनालिसिस की, तो दोस्तों इस स्टॉक ने 6.70 की प्राइस पर एक बड़ा ब्रेकआउट दिया है, जहां ये काफी टाइम से दो मंथ से इसी रेंज में घूम रहा था। इसने डबल टॉप का एक ब्रेकआउट दिया है और हमें इसमें एक रिवर्सल भी देखने को मिला था नीचे की तरफ, फिर इसने ऊपर की तरफ अच्छा वॉल्यूम देकर अपट्रेंड दिखाया है। तो दोस्तों हमें इस स्टॉक में ऊपर की तरफ अभी और अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। अगर आपके पास ऑलरेडी इसके स्टॉक है तो दोस्तों आप साढ़े पांच रुपए का एसएल मेंटेन करके इस स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। लेकिन अगर आप इस स्टॉक में न्यू एंट्री लेने का सोच रहे हैं तो दोस्तों आपको जो एसएल मेंटेन करना होगा वो मेंटेन करना होगा सिक्स पॉइंट सेवन जीरो का। सिक्स पॉइंट सेवन जीरो का एसएल मेंटेन करके आप न्यू एंट्री ले सकते हैं। और ये भी पेनी स्टॉक है, इसलिए मिनिमम क्वांटिटी ही आप ले, ज्यादा अमाउंट इन्वेस्ट ना करें किसी भी पेनी स्टॉक में। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।